ये वीडियो देखने के बाद आपको ये पता चल जाएगा कि क्या Herbalife प्रोडक्ट आपके weight loss कराता है, क्या Herbalife प्रोडक्ट से आपकी सारी परेशानियों का सोल्यूशन है, क्या जो आप fat बर्नर को लेकर जो weight loss के लिए टेबलेट लेते हैं क्या वो fat बर्नर करता है, या fat बर्नर की टेबलेट आपके लिए चर्बी को गलाती है। ये वीडियोस में मैं आज सारी चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ कि weight loss होता कैसे है। इन वीडियो के साथ आपको ये पता चल जाएगा कि Herbalife प्रोडक्ट आपके लिए क्या हेल्पफुल है, कौन से प्रोडक्ट आपको यूज करने हैं और कौन से प्रोडक्ट यूज नहीं करने हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम मनीष सिंह चौहान है, मैं एक Fitness ट्रेनर हूँ। मैं यहाँ पर आप लोगों की हेल्प के लिए Herbalife के रिलेटेड, weight loss के रिलेटेड और वर्कआउट कैसे करें इसके रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला बात करते हैं कि आपका weight loss कैसे होता है, क्योंकि ये तो पता होना चाहिए ना कि जिस चीज के लिए आप आए हैं वो चीज होती कैसे है। तो weight loss एक करने की एक कला है, एक सिंपल प्रोसेस है जिसमें आप बहुत ज्यादा उलझ जाते हैं, बहुत सारी चीजों को ऐसे नई नई ट्राई करने लग जाते हैं। देखिए, weight loss आपने जो वेट को बढ़ाया है, आपका ऐसा तो नहीं कि रोटी चावल खाने से आपका वेट बढ़ गया है। क्या बताइए, आप जब पैदा हुए, जब आप अपना अपना खाना चालू करा, जब आपने क्या कुछ ऐसे कोई प्रोडक्ट लिए या आपने क्या खाया, रोटी चावल घर का खाना खाया, दूध दही घी ये चीजें खाई, क्या इनसे वेट बढ़ा? नहीं। आपकी जो डेली रूटीन है, दिनचर्या है, उसकी वजह से आपका क्या हुआ है, वेट बढ़ा है। या आपका ऐसा काम है जिसमें आप ओवर ईटिंग करते हैं या आप बाहर का बहुत जंक फूड खाते हैं, बहुत ज्यादा मीठा खाना पसंद है, उसकी वजह से आपका डेली लाइफस्टाइल की वजह से आपका वेट बढ़ा है। और ये इतने कम समय में तो बढ़ा नहीं है, एक महीने में, दो महीने में, तीन महीने में, छह महीने में तो नहीं बढ़ा है, इसको कुछ ना कुछ समय लगा है। पाँच से छह महीने लगे हैं, किसी को साल भर लगा है, किसी को दो साल लगे, किसी के प्रेगनेंसी के बाद हुआ है, किसी के जॉब के कारण हो गया है, किसी के डेली रूटीन इतना ऐसा है या किसी की स्टडी की वजह से हो गया है। अब इसको कम करने के लिए आपको क्या टारगेट गोल होने चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों का माइंड सेट कैसा होता है कि आज मैंने weight loss स्टार्ट करा है तो मेरा एक महीने में, तीन महीने में, छह महीने में मेरा एकदम पतला हो जाऊंगा। पर ये सारी चीजें क्या है, इम्पॉसिबल है। आज आप बात मानेंगे, हम कहीं ना कहीं आठ से बारह साल से हम एक्सरसाइज कर रहे हैं, जब जाके हम Fit रहते हैं, हमारा मेटाबॉलिज्म अच्छा है, हमारा डाइजेशन अच्छा है, जिसकी वजह से हमारा weight loss अच्छा होता है। और सारे जितने भी, सपोज आपको नहीं पता हो तो मेरी एक जिम है उदयपुर राजस्थान के अंदर, तो मैं वहां पर हमारे खुद का जिम के अंदर इतने टाइम से लोग वर्कआउट कर रहे हैं, इतनी मेहनत करते हैं, तब जाके उनका weight loss होता है। पर आपको क्या लगता है कि आप कोई प्रोडक्ट ले रहे हैं उनसे आपका पेट साफ हो जाएगा, आपकी चर्बी निकल जाएगी, आपका weight loss हो जाएगा, पर ऐसा नहीं होता है। weight loss कैसे होता है? देखिए, जो आपकी बॉडी वेट है, आपका हाइट, आपकी एज और आपका वेट है ना, इसमें आपकी एक बीएमआई आती है। हर इंसान की एक बीएमआई होती है, उस बीएमआई के अकॉर्डिंग उसको खाना होता है। अगर आप प्रोटीन की बात करें तो हर इंसान को अपने वेट के अकॉर्डिंग 1.5 ग्राम पर डे प्रोटीन चाहिए होता है। सपोज कोई 50 किलो का है तो उसको कितना, 70 से 80 ग्राम प्रोटीन चाहिए ही चाहिए। समझ पा रहे हैं ना मेरी बात को? अगर आप अपनी बॉडी के अकॉर्डिंग कैलोरीज नहीं लेंगे तो क्या होगा, आप अगर सपोज आपको 2000 कैलोरीज चाहिए और आप 1000 कैलोरीज खा रहे हैं तो क्या होगा, आपकी बॉडी लूज हो जाएगी, weight loss हो जाएगा, या आपकी बहुत सारी बॉडी में वीकनेस आ जाएगी। इस तरीके से ही होता है। आप इस तरीके से ही कर रहे हैं। आप करना क्या चाहते हैं, आप जो भी आप Herbalife प्रोडक्ट ले रहे हैं उसमें क्या है, लो कैलोरीज फूड है। आपने क्या करा, उसको सुबह मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में ले लिया और डायरेक्ट डिनर में ले लिया, बाकी दिन में क्या किया, लंच किया। तो आपने क्या करा, आपकी बॉडी को खाने की कैपेसिटी को कम कर दिया, तो ऑटोमेटिक आपका weight loss हो गया। पर weight loss इस तरीके से नहीं होता है। weight loss कैसे होता है, एक प्रॉपर वर्कआउट, एक प्रॉपर डाइट प्लान, आपका स्लीपिंग, आपका वाटर इंटेक, ये चारों पांचों चीजें आपके weight loss के अंदर बहुत ज्यादा काम करती है। अगर सपोज आप वर्कआउट अच्छा कर पा रहे हैं तो आपका डाइट अच्छा होना चाहिए। डाइट कैसे, आप पूरे दिन क्या खा रहे हैं वो आपकी डाइट कहलाती है। हेल्दी कितना खा रहे हैं, आपकी प्रोटीन इंटेक कितना हो रहा है, आपका कार्ब्स इंटेक कितना हो रहा है, आप कितना एक्सरसाइज करने के बाद अपना कितना पानी इंटेक कर रहे हैं और आप रेस्ट कितना ले रहे हैं, यही आपका weight loss करने की जर्नी है। अब प्रोडक्ट या सप्लीमेंटेशन आपको कैसे काम करता है, सप्लीमेंटेशन क्या करता है, देखिए जो आप वर्कआउट कर रहे हैं उससे आपकी बॉडी को रिकवरी करने के लिए डाइट चाहिए या आपके हेल्दी फूड चाहिए जिससे वो रिकवरी करेगी। प्रोटीन चाहिए, कार्ब्स चाहिए, हेल्दी fat चाहिए, विटामिन चाहिए। उसको क्या करते हैं, आप अपनी डाइट से पूरा करते हैं, ठीक है। अब डाइट में सारे फूड में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ है, पर अपन क्या करते हैं, उन चीजों को डेली रूटीन की वजह से या अपने कामकाज की वजह से पूरा नहीं कर पाते हैं, इसलिए अपन को किसका सपोर्ट लेना पड़ता है, सप्लीमेंटेशन का, जिसमें आपके Herbalife आ गए या दूसरे और भी बहुत सारे सप्लीमेंटेशन आ गए, वे प्रोटीन आ गया, बहुत सारी कंपनियां जिसके नाम नहीं ले सकते यहाँ पर, बहुत सारी कंपनियां हैं, है ना। फिर आता है आपका वाटर इंटेक। वाटर इंटेक आपको नॉर्मली आपके 3 से 4 लीटर या 5 लीटर पानी पीना होता है दिन का, और आपका स्लीपिंग 7 से 8 घंटे की स्लीपिंग होनी चाहिए। अब Herbalife प्रोडक्ट आपको कैसे weight loss करता था, देखिए जब आप अपनी ब्रेकफास्ट में इसको लेने लग जाते हैं और आप अपने इसको डिनर में लेने जाते हैं, तो इसको दोनों को मिला के आपको कहीं ना कहीं 40 से 50 ग्राम या 50 से 60 ग्राम प्रोटीन पर डे इसमें मिल जाता है दो टाइम लेने पे, ठीक है। तो इससे क्या हो गया, आपकी बॉडी की आधी रिक्वायरमेंट पूरी होगी। पर आपने एक चीज गलती कर दी, उससे क्या करा, आपने अपनी बॉडी की जो कैलोरीज लेनी चाहिए थी वो एकदम से कट ऑफ कर दी। कट ऑफ करने की वजह से क्या हुआ, आपका एकदम से weight loss तो हो गया, पर एक समय जाकर बहुत सारे लोगों का weight loss रुक जाता है, बहुत सारे लोगों को साइड इफेक्ट हो जाता है कि उनकी स्किन लूज हो जाती है, उनको डाइजेशन प्रॉब्लम होने लग जाती है, उनको बहुत सारे वीकनेस महसूस होती है, हाथ पैरों में बाल झड़ने लग जाते हैं, आंखों की रोशनी थोड़ी सी कम लगने लग जाती है, स्किन थोड़ी सी लूज होने लग जाती है, झुर्रियां पड़ने लग जाती है। ये किससे होता है, ये आपके गलत तरीके से weight loss करने के तरीके से होता है। इसलिए आपको weight loss के दौरान अच्छा सा डाइट, अच्छे से सारा फूड, सब चीजें लेनी होती है। ये कोई नहीं बताता है। क्यों नहीं बताता है? क्योंकि उनका कहीं ना कहीं बिजनेस है Herbalife के थ्रू, कोई प्रोडक्ट को बेचने के थ्रू। एक सही इंसान या सही कोच जो आपको गाइड करना चाहता है वही आपको बताएगा। अब बात करते हैं कि आपको कौन से Herbalife के प्रोडक्ट लेने चाहिए और कौन से आपको नहीं लेने चाहिए। देखिए, अगर आप Herbalife शेक लेते हैं तो Herbalife शेक को वन टाइम यूज करना है, ठीक है। कितनी क्वांटिटी होनी चाहिए? फॉर्मूला वन, प्रोटीन, शेकमेट, ठीक है, और एक अफ्रेश। अफ्रेश को आप दो से तीन बार दिन में पी सकते हैं। शेक को एक बार पीना है, प्रोटीन की दो चम्मच डालनी है, फॉर्मूला वन की तीन चम्मच डालनी है और शेकमेट की एक या दो चम्मच डालनी है, और पानी होना चाहिए तीन सौ ग्राम, ठीक है, तीन सौ एम एल सॉरी, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरे सप्लीमेंटेशन की। बाकी जितना भी है ना, आपका फाइबर हो गया, आपकी दूसरे बहुत सारे सप्लीमेंटेशन में किसी का नाम नहीं लूंगा, वो सब नहीं लेना है। ओनली फॉर आपको अगर ज्यादा यूज करना है तो मल्टीविटामिन, जो आपकी सारे मिनरल्स एंड विटामिन को पूरा करने में काम आएगी। दूसरा आ गया आपका ओमेगा, वो यूज करना है, जिससे आपको ये पता चलेगा कि आपकी बॉडी में जॉइंट, आपके सारे स्किन, आपकी आईज, आपके हेयर, आपका बहुत सारी चीजें ओमेगा से कवर होती है। तो ये चीजें आपको लेनी चाहिए, बाकी के कोई सप्लीमेंटेशन इतने काम के नहीं है। अब बात करते हैं कि क्या मैं weight loss कराता हूं या मैं कोई डाइट प्लान देता हूं। हाँ, मेरे ऑनलाइन वर्कआउट सेशन चलते हैं। अगर आप घर पर रहकर एक्सरसाइज करना चाहते हैं, घर पर रहकर ही घर का खाने से weight loss करना चाहते हैं, Herbalife प्रोडक्ट छोड़ना चाहते हैं, तो मैं पूरी आपकी हेल्प करूंगा। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक और एक कमेंट प्यारा सा, कैसा भी, अगर वीडियो अच्छी नहीं लगी है तो वीडियो के अंदर नीचे कुछ भी कह सकते हैं, मेरे को चलेगा, ठीक है, पर मेरे को ये तो पता चलेगा अगली बार कैसी वीडियो बनानी है। और वीडियो पे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और एक जने को वीडियो जरूर जरूर शेयर करिएगा। Thank you so much, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, धन्यवाद।